हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब बढ़िया होगा। अगर हमसे कोई पूछे कि दुनिया में सबसे अमीर देश कौन सा है तो फटाक से जवाब आएगा अमेरिका। अगर कोई पूछे कि सबसे अमीर शहर कौन सा है तो जवाब आएगा न्यूयॉर्क। लेकिन भाई लोगों, क्या आप Asia के उन शहरों के बारे में जानते हैं जो इतने बाला माल हैं कि जल्दी न्यूयॉर्क को भी पीछे चूने के तैयारी में हैं? नहीं ना मुझे पता था, इसलिए आज हम आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं जहां हम घूमेंगे Asia के पांच सबसे अमीर शहरों में। तो देर किस बात के, अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए अच्छे से और निकलते हैं उन अमीर शहरों के एक शानदार सफर पर। नंबर वन, Asia के सबसे अमीर शहरों के बात हो और चाइना का कोई शहर ना आए, ऐसा तो सपने में भी नहीं हो सकता है। यहाँ तो पांचवें नंबर पर ही चाइना का शहर आ टपका, जहां दोस्तों Beijing ही Asia का वो शहर है जहां सबसे ज्यादा अमीरी है, जहां करोड़पतियों के संख्या से भी ज्यादा है अरबपतियों के संख्या, जिनका हाई लाइफस्टाइल आपको हैरान कर देगा। वर्तमान समय में चाइना की कैपिटल सिटी Beijing की जीडीपी 458 बिलियन डॉलर्स तक जा पहुंची है। और ऐसा नहीं है कि ये आंकड़ा यही थम रहा है, बल्कि बदलते समय के साथ ये आंकड़ा ऊपर चढ़ता ही जा रहा है। Beijing के बाद की जाए तो इसे दुनिया के सबसे प्राचीन शहरों में गिना जाता है, जहां ना जाने कितने ही हजारों सालों से इंसान बसे हुए हैं। हालिया आंकड़ों पर नजर डालें तो Beijing में 2.15 करोड़ के लगभग लोग रहते हैं, जबकि इसे शहर का कुल क्षेत्रफल है करीब 16,410 स्क्वायर किलोमीटर। इसीलिए यहाँ लोगों की भीड़ दिखना आम बात है। लेकिन ये वो शहर है जहाँ का नाइट लाइफ लग्जूरियस और डे लाइफ रेसी से भरपूर होती है, क्योंकि यहाँ प्रति व्यक्ति 184,000 डॉलर्स तो कमाता ही कमाता है। मतलब ये इनकी पर कैपिटा इनकम है। तीनों तरफ से चट्टानें इसे शहर की रक्षा करती है, तो वही चौथी तरफ से the great wall और चाइन जो कि दुनिया के सात अजूबों में भी शामिल है। Beijing का इंफ्रास्ट्रक्चर जितना कमाल का है उतना ही बेहतरीन है। इसे शहर का एजुकेशन सिस्टम एक जमाना था जब चीन के बड़े बड़े नेता Beijing में ही अपना बसेरा बनाया करते थे, और आज भी यहाँ चीन की बड़ी बड़ी हस्तियों के ठिकाने देखने को मिलते हैं। Beijing वो शहर है जो चीन के लिए Shanghai के बाद सबसे ज़्यादा जरूरी शहर है, क्योंकि यहाँ कई कंपनीज के सेटअप्स और ज़्यादा से ज़्यादा नूट स्टार्टअप्स भी देखने को मिलते हैं। अगर जब जब जापान का मैनचेस्टर कहे जाने बाद Osaka को इस लिस्ट में चौथा नंबर मिला है, क्योंकि ये चाइना के Beijing शहर के बाद Asia का चौथा सबसे अमीर शहर है। इसकी अमीरी की पहली स्टेज तो सूती कपड़ों का प्रोडक्शन ही है। असल में Osaka जापान के उस प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक केंद्र है, जहां से जापान के सूती कपड़ों का प्रोडक्शन का 37% भाग तैयार किया जाता है। सिटी ऑफ लेर के नाम से फेमस ये शहर काफ़ी डेवलप्ड सिटी है, जिसकी जीडीपी बढ़ते बढ़ते 700 बिलियन डॉलर्स तक जा पहुंची है। सेकंड वर्ल्ड वार इसे शहर के लिए किसी कहर से कम नहीं था, क्योंकि उस दौर में इसे शहर को काफ़ी तबाही का सामना करना पड़ा। लेकिन जब Osaka ने विकास के रफ्तार बढ़ाई तो ऐसी बढ़ाई कि ब्रेक लगाना भी भूल गया। ब्रेक ना लगाने का ही कमाल है जो आज ये शहर सबसे अमीर शहरों में काउंट होता है। आज के टाइम भी ये शहर शॉपिंग मॉल और हॉस्पिटैलिटी के लिए जाना जाता है। Osaka शहर इतना खूबसूरत है कि इसे निहारने के लिए हर साल लाखों की संख्या में लोग आते हैं।
दोस्तों, बदलते जमाने के साथ साथ हमारी जिंदगी से कई मनोरंजन की चीजें खाए भी हो गई हैं, जिनमें से एक है पपेट शो। लेकिन अगर आप Osaka जाते हैं तो यहाँ आपको पपेट शो देखने को मिल सकता है। वैसे तो वर्तमान में Tokyo को जापान के लिए ज़रूरी शहर माना जाता है क्योंकि वो जापान की कैपिटल सिटी भी है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि Osaka भी कई बार जापान की कैपिटल सिटी होने का गौरव प्राप्त कर चुका है। Osaka का क्षेत्रफल है करीब 220 स्क्वायर किलोमीटर और यहाँ 26.9 लाख की लगभग लोग रहते हैं। आबादी के हिसाब से देखा जाए तो जापान में Osaka तीसरे नंबर पर आता है। साथ यह जापान की दूसरी सबसे बड़ी सिटी है, जहां बौद्ध धर्म से जुड़े सबसे पुराने मंदिर भी देखे जा सकते हैं। नेक्स्ट is Shanghai. दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि चाइना हर दिन एक नया कीर्तिमान स्थापित कर रहा है, तो इसे कीर्तिमान का रिजल्ट है कि Asia के सबसे अमीर शहरों में चाइना के ही दूसरे शहर का नाम शामिल है, जिसे Shanghai के नाम से जाना जाता है। Shanghai देखने में जितना खूबसूरत शहर है, अंदर से भी उतना ही प्यारा है। इसे शहर में जाने पर आपको ऊंची ऊंची बिल्डिंग, पार्क्स और काफी साफ सफाई देखने को मिलेगी, जिसे देख आप Shanghai के दीवाने बन जाएंगे। Shanghai में इतना पैसा और रोजगार है कि इसे शहर को चीन की इकोनॉमिक कैपिटल यानी वित्तीय राजधानी भी कहा जाता है। क्षेत्रफल के हिसाब से बात करें तो ये शहर 6340 स्क्वायर km के एरिया में फैला हुआ है। Shanghai सिर्फ आर्थिक रूप से ही मजबूत नहीं है, बल्कि ये चाइना का सबसे बड़ा शहर होने के साथ साथ काफी खूबसूरत शहर भी है। अगर चाइना का असली कल्चर कहीं देखा जा सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ Shanghai में ही देखा जा सकता है। और तो और इंडिया के कई शहरों को Shanghai जैसा बनाने के कवायद भी शुरू कर दी गई है। इन शहरों में सबसे पहला नाम माया नगरी यानी Mumbai का है। Shanghai ने इतनी तरक्की कर ली है कि यहाँ सबसे तेज भागने वाली बुलेट ट्रेन्स मिलती है, जिनके स्पीड 400 किलोमीटर प्रति घंटे तक की होती है। Shanghai में कारों का कलेक्शन, billionaires की संख्या और गजब की शॉपिंग मॉल्स के साथ साथ कई बड़ी बड़ी कंपनी के सेटअप देखने को मिलते हैं। ये शहर चाइना की जीडीपी को सबसे ज्यादा सपोर्ट करता है। एक स्टेट Seoul, Asia के सबसे अमीर शहरों के लिस्ट में जो शहर दूसरे नंबर पर अपने पैर जमाए हुए खड़ा है, उससे शहर का नाम है Seoul शहर। ये साउथ कोरिया में व्यावसायिक विकसित शहर है, जो देश की कैपिटल सिटी होने के साथ साथ बेहद ही खूबसूरत और डेवलपर शहर है। Seoul में आपको एक से बढ़कर एक इमारती देखने को मिलेंगे, जिनकी हाइट आपकी सोच से भी ऊंची होती है। यहाँ तमाम बड़ी कंपनियों के सेटअप और न्यू स्टार्टअप्स हैं, जो साउथ कोरिया की जीडीपी और इकोनॉमी को तगड़े रूप से सपोर्ट करते हैं। शहर में घूमने से लेकर खाने तक को ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिलती है कि क्या ही कहें। वैसे कि आप जानते हैं कि साउथ कोरिया में महिलाएं बहुत तो खूबसूरत होती हैं, लेकिन इनकी खूबसूरती का राज क्या है? तो आपको बता दें कि इनकी खूबसूरती का राज है मेकअप, क्योंकि साउथ कोरिया को दुनिया में कॉस्मेटिक कैपिटल के नाम से जाना जाता है। यहाँ से कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किए जाते हैं, क्योंकि वो काफ़ी बेस्ट होते हैं। हाँ, थोड़े महंगे हो सकते हैं पर क्वालिटी सुपर से ऊपर होती है। खैर, बात करें Seoul के तो बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे सैमसंग, किया, ह्युंडई और एलजी के हेडक्वार्टर्स आपको Seoul शहर में ही देखने को मिलेंगे। Seoul को मॉडर्न टाइम के टेक्नोलॉजी कैपिटल सिटी भी कहा जाता है।
शहर के जीडीए पर एक रीत 1710 यूएस डॉलर। ये शहर इतना अट्रैक्टिव है कि हर साल हजारों लाखों की संख्या में लोग यहाँ घूमने के लिए आते हैं। Seoul शहर में कुछ अलग तरह की रीति रिवाज भी देखने को मिलते हैं। जैसे मान लीजिए किसी ने यहाँ एक नया घर खरीदा तो लोग उसे गिफ्ट में बुके या कोई और चीज़ नहीं देंगे, बल्कि टॉयलेट पेपर गिफ्ट करेंगे। अजीब है न ये? वेल बता दे कि यहाँ जाकर आप अपनी बॉडी पर टैटू नहीं बनवा सकते हैं, क्योंकि ऐसा करना अच्छा नहीं माना जाता। इसके अलावा इसे शहर में सत्रह और तेरह नंबर को लकी नंबर माना जाता है। शॉपिंग लवर्स के लिए तो Seoul शहर सबसे ज़्यादा बेहतरीन माना जाता है, तभी तो इसे शॉपिंग डेस्टिनेशन भी कहा जाता है। यहाँ की अमीरी का कोई जवाब नहीं। रीजन साफ है, पैसा जो यहाँ भर भर के है। यहाँ नाइट लाइट ऐसी लगती है मानो जन्नत हो। एडवांस टेक्नोलॉजी के मामले में देखें तो आपको Seoul में एक ऐसी ट्रेन देखने को मिल जाएगी जो जापान की बुलेट ट्रेन को भी टक्कर देने की हिम्मत रखती है, जिसे E M U four hundred and thirty X के नाम से जाना जाता है। सिर्फ यही नहीं, Seoul को एडवांस शहर बनाने वाले साफिट कोरिया में और भी कई लाजवाब चीज़ें, ताकि हम इस बार एक सेपरेट वीडियो ला सकें। फिलहाल तो हम बढ़ते हैं उस शहर के तरफ, पर पूरी दुनिया में भी ये अमीरी के मामले में काफ़ी ऊपर है। ज़्यादा अमीर लोग रहते हैं, जिस वजह से इस शहर की जीडीपी दिन पर दिन उछलती ही जा रही है और वर्तमान में इस शहर की नॉमिनल जीडीपी पहुंच चुकी है 2000 पर पर बिलियन डॉलर्स पर। जो उठ गए न होश। ऐसे दोस्तों Tokyo शहर बड़ा ही साफ सुथरा और प्यारा शहर है, जहां की लड़कियां बहुत की खूबसूरत मानी जाती है। इस शहर में सुंदर परियों का मेला आपको हर जगह देखने को मिल जाएगा, जो अपने फिगर को मेंटेन करने के लिए सुबह से ही दौड़ भाग शुरू कर देती है। वहीं इससे शहर की पुरुष भी काफ़ी स्मार्ट होते हैं। Tokyo में लोग शांति से मिलजुल कर और एक दूसरे की मदद करके रहना पसंद करते हैं। ये लोग रूल्स और रेगुलेशंस को कड़े अंदाज़ में फॉलो करते हैं। Tokyo आज के टाइम में जापान का सबसे विकसित शहर है। यही वजह है कि यहाँ आपको कई नामचीन कंपनियां देखने को मिल जाएंगी। Tokyo के सबसे खास बात जो मुझे लगती है वो ये कि अगर यहाँ कौन करते करते सो जाए तो उसे डिस्टर्ब नहीं किया जाता, बल्कि ऐसा करना अच्छा माना जाता है, वरना हमारे यहाँ तो दो चपेट लगाकर मुझ पर पानी डालकर नौकरी से ही छुट्टी दे दी जाएगी। असल में जापान में ऐसा माना जाता है कि जो काम करते करते सो जाए वो हार्ड वर्किंग होता है। वैसे अगर आप जापान घूमना चाहते हैं तो Tokyo जरूर जाएगा। इस शहर को काफ़ी सुंदर माना जाता है कि यहाँ तो पॉपुलेशन है करीब 1.4 करोड़। इस शहर के एक परेशान ये भी है कि यहाँ की पॉपुलेशन बहुत कम बढ़ती है, क्योंकि यहाँ लोग अपना फ्यूचर बनाने पर ज़्यादा फोकस करते हैं। तो दोस्तों ये है Asia के वो पाँच से शहर जो लगातार अपने देश को मजबूत बनाने में मदद कर रहे हैं और तेजी से डेवलप हो रहे हैं। वैसे आप किसी शहर में रहते हैं और क्या आप नहीं चाहते कि आपकी शहर का नाम भी इस लिस्ट में आए? अगर चाहते हैं तो मेहनत आज से ही शुरू कर दीजिए।
क्योंकि बूंद बूंद से तालाब भरता है और तालाब से बनता है समंदर। मतलब देर लगेगी लेकिन एक दिन आप भी गर्व से कहेंगे, भाई मेरा शहर है सबसे विकसित और सबसे अमीर। खैर वीडियो कैसे लगी कमेंट्स में जरूर बता है। पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भूले। धन्यवाद।